उसमें था कि सहन करना क्या कहेंगे, मजबूरी है, सहन करना शक्ति है। तो अपने शक्ति स्वरूप की फीलिंग सदैव रहे। शक्ति स्वरूप की फीलिंग है, चाहे मैं बोल रही हूँ लेकिन वो शक्ति स्वरूप, देख रही हूँ लेकिन शक्ति स्वरूप। तो शक्ति चेहरे का तो होता है लेकिन साथ साथ में कर्मों से उसको, और वो भासना आए। तो भासना के ऊपर बाबा ने आज के महावाक्य चलाए हैं चौबीस बारह। मीठे बच्चे, यह शरीर रूपी खिलौना आत्मा रूपी चैतन्य चाबी से चलता है। तुम अपने को निश्चय करो तो निर्भय बन जाएंगे। यह शरीर रूपी खिलौना आत्मा रूपी चैतन्य चाबी से चलता है। अच्छा, प्रश्न है, आत्मा शरीर के साथ खेल खेलते नीचे आई है, इसलिए कौन सा नाम देते हैं? नाम देंगे। खेल खेलते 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 आत्मा की आज ही गति हो गई है।
एक्टर एक्टर है।
पुतलियों का खेल दिखाते हैं। वैसे तुम आत्माएं कठपुत आत्माएं कठपुतली की तरह पांच हजार वर्ष में खेल खेलते नीचे पहुंच गई हो। बाप आए हैं तुम कठपुतलियों को ऊपर चढ़ने का रास्ता बताने। अब तुम श्रीमत की चाबी लगाओ तो ऊपर चले जाएंगे। खेल खेलते एक्टर्स है ना, तो ड्रामा में चाहे उसको, क्योंकि ड्रामा चला रहा है, नहीं जैसे ड्रामा में रिकॉर्ड किया था वो चला रहा है, तो उस तरह से कठपुतली हुई। और वैसे अगर ज्ञान है, समझ है, तो हम चलाते हैं, संस्कार रिकॉर्डिंग बनाते हैं ना, तो वैसे हम ड्रामा क्रिएट करते हैं। नहीं तो फिर कठपुतली का मतलब क्या है? जब हम कहेंगे कठपुतली है तो हेल्पलेस है, समवन एल्स मुझे कंट्रोल कर रहा है।
कोई और नचा रहा है।
तो अब जैसे जनरली क्या होता है, यही कहते हैं ना कि पता नहीं कैसे क्रोध आ गया, पता नहीं मैं चाहता नहीं हूँ लेकिन पता नहीं कैसे बोल दिया मैंने, उस समय क्या हो जाता है मुझे समझ में नहीं आता है। तो क्या हो गए हम, कठपुतली हो गए, ड्रामा चला रहा है।
तो बाबा कहते हैं, अब बाबा बाप आए हैं ऊपर चढ़ने का रास्ता बताने। गीते महफिल में जल उठी शमा, हम्म, परवानों के लिए। ऐसा ही है ना, प्रीत बनी है दुनिया में।
आज हमारे गीतकार जी आए हुए हैं दीदी।
जी जी जी
अच्छा बोलो जी, आगे बताओ।
जी जी। महफिल में जल उठी शमा परवानों के लिए, प्रीत बनी है दुनिया में मर जाने के लिए। चारों तरफ लगाए फेरे फिर भी हरदम दूर रहे, चारों तरफ लगाए फेरे फिर भी हरदम दूर रहे। उल्फत देखो आग बनी है मिलने से मजबूर भये, उल्फत देखो आग बनी है मिलने से मजबूर भये। यही सजा है दुनिया में दीवानों के लिए, प्रीत बनी है दुनिया में मर जाने।
मर जाने के लिए। <laughs> हाँ, ये सजा है ना कि उल्फत लगी रहती है। हाँ
जी।
हाँ, पहले फिल्मी गाना होता था ना, ये पूरा फिल्मी गाना है। पहले हमारे अपने गाने होते ही नहीं थे। ये तो सेवेंटीज के बाद अब रूहानी बच्चों को श्रीमत देते हैं। कभी कोई की चलन अच्छी नहीं होती तो माँ बाप कहते हैं तुमको शल ईश्वर मत देवे। बेचारों को ये पता ही नहीं कि ईश्वर सचमुच मत देते हैं। कोई की चलन अच्छी नहीं, बोले भगवान तुम्हारी बुद्धि को ठीक कर सकता है, हम्म, और तो कोई कर ही नहीं सकता। भगवान आए तो कुछ, तो मतलब आया होगा ना भगवान, तब ये बोल दिया, कभी ना कभी तो आया होगा। तो बाबा कहते हैं ईश्वर सचमुच मत देते, ये पता ही नहीं। अभी तुम बच्चों को ईश्वरीय मत मिल रही है, अर्थात रूहानी बाप बच्चों को श्रेष्ठ मत दे रहे हैं, श्रेष्ठ बनाने के लिए, बनने के लिए। अभी तुम समझते हो हम श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ बन रहे हैं, हाईएस्ट बन रहे हैं। बाप हमको कितना ऊंच मत दे रहे हैं। हम उनकी मत पर चलकर मनुष्य से देवता बन रहे हैं। ये फीलिंग आती है कि बाबा हमको बहुत ऊंच मत देते हैं, ये हाईएस्ट मत है। इस अगर मुरली पढ़ के सुन के उससे बियॉन्ड लगता है कि ये भी पढ़े, हाँ, या ये भी लगता है कि यहाँ भी वही बोलता है वहां भी वही बोलते हैं, तो इसका मतलब ये श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ नहीं हुआ, ये वन ऑफ देम है। तो वन ऑफ देम तो फिर हाईएस्ट नहीं हुआ ना। तो बाबा कहते हैं अब आप हमको कितनी ऊंच मत दे रहे हैं, उनकी मत पर चलकर मनुष्य से देवता बन रहे हैं। तो सिद्ध होता है मनुष्य को देवता बनाने वाला वही बाप है। सिख लोग भी गाते हैं मनुष्य से देवता किए करत न लागी वार, तो जरूर मनुष्य से देवता बनाने की मत देते हैं। हम्म, कहते हैं ना हरप्रीत बहन, क्या कहते हैं आगे क्या है?
टाइम नहीं लगा। अब बोल तो दिया गुरुवाणी में या जहां भी, लेकिन ऐसे कैसे टाइम नहीं लगा, उसके पीछे रहस्य क्या है? टाइम तो लगा ना। <laughs> ऐसे कैसे मनुष्य से देवता, मैजिक तो है नहीं। कितना टाइम लग गया हमको, चालीस साल, दादियों को एटी फोर इयर्स, और हमको अभी जब से बोला सात दिन का कोर्स है और अभी करते करते देवता ही नहीं बने, सात दिन में देवता बन जाएंगे, अभी तक नहीं बने, तो कितना टाइम लगा। लेकिन कहते मनुष्य से देवता किए करत, इसका मतलब नहीं टाइम नहीं लगा, ये राइट भी है ना, क्योंकि शास्त्रों की कोई बातें रॉन्ग है नहीं, लेकिन उसका रियल मीनिंग क्या है वो क्लियर होना चाहिए। क्यों ऐसे कह दिया?
संगम युग से स्टार्ट ना संगम।
इसलिए सब कुछ सरेंडर कर।
हम्म, जितना समय भी अब हम ज्ञान बाबा के बच्चे बने, उस जन्म में देवता बनाने में कितना टाइम लगा, नीचे उतरने में टाइम लगा, चढ़ने में कितना टाइम लगा, क्योंकि इसके बाद तो बस सतयुग आना ही है, हम ही देवता बनने वाले।
हम्म।
इसलिए कहा कि मनुष्य से देवता किए करत न लागी वार, इसलिए कहा।
हम्म।
ठीक है, आप समझ में आया उसका? उनकी महिमा गाई भी गाई है। अब देखो आज सिख सिखिज्म पर बाबा याद करा रहे हैं। एको ओंकार, कर्ता पुरुष, निर्भय। अब ये पूरा बताओ, सुनाओ सबको। एको ओंकार, कर्ता पुरुष, निर्भय, निर्भौम बोला ना, और अभी भी सच है, है बाद में भी सच है, परमा गॉड is truth. तो तुम सब निर्भय हो जाते हो, अपने को आत्मा समझते हो ना, आत्मा को कोई भय नहीं रहता। निर्भयता की भी हमने की है, पुरुषार्थ किया हुआ है, वो भी आने वाला है। तुम अपने घर में, घर बैठे भी बाप की श्रीमत लेते रहते हो। अब श्रीमत किसकी? बाप कहते हैं निर्भय बनो, भय फिर काहे का? तुमको कोई भय नहीं है, तुम अपने को घर बैठे भी बाप की श्रीमत लेते रहते हो। आत्मा समझ लिया, क्योंकि भय का मेन रूट्स क्या है? अटैचमेंट। जिसके साथ जितनी अटैचमेंट है उतना ही उसके लिए डर है। तो आत्मा समझना, फील करना, तो ये अटैचमेंट टेकन केयर ऑफ हो जाता है। तो बाबा कहते हैं अब श्रीमत किसकी कौन देते हैं, ये बातें गीता में तो है नहीं। अभी तुम बच्चे समझते हो, बाप कहते हैं तुम पतित बन गए हो, अब पावन बनने के लिए मामेकम याद करो। ये पुरुषोत्तम बनने का मेला संगम युग पर ही होता है। बहुत आकर श्रीमत लेते हैं, इसको कहा जाता है ईश्वर के साथ बच्चों का मेला।
ईश्वर भी निराकार है, बच्चे आत्माएं भी निराकार है, हम आत्मा है। ये पक्की पक्की आदत डालनी चाहिए। जैसे खिलौने को चाबी दी जाती है तो डांस करने लग पड़ते हैं, तो आत्मा भी इस शरीर रूपी खिलौने की चाबी है। शरीर रूपी खिलौना है, आत्मा उसकी चाबी है। आत्मा इसमें न हो तो कुछ भी कर न सके। अगर चाबी न घुमाओ तो खिलौना कुछ भी नहीं ना, स्टिल है। उस तरीके से बाबा ने कंपेयर किया है। तुम हो चैतन्य खिलौने, खिलौने खिलौने को चाबी नहीं दी जाए तो काम का ही नहीं रहेगा, खड़ा हो जाएगा। आत्मा भी चैतन्य चाबी है और यह अविनाशी है, अमर चाबी है। बाप समझाते मैं देखता ही हूँ आत्मा को। आत्मा सुनती है, यह पक्की आदत डालनी है। इस चाबी बिगड़ शरीर चल न सके। इनको भी चाबी अविनाशी मिली हुई है। पांच हजार वर्ष इसकी चाबी चलती है। अब देखो ये चाबी हम जो च... अभी चाबी चलाने का मतलब क्या है, चाबी पहले चलाते हैं ना और फिर वो चाबी चलती है। तो संगम युग में आत्मा रिकॉर्ड करती है। हमारी अभी रिकॉर्डिंग शूटिंग का टाइम है, इसलिए तो ये सारा रिकॉर्ड हो रहा है। तो एक बार रिकॉर्ड हुआ उसके बाद फिर पांच हजार साल बाद, क्योंकि अभी जैसे जैसे हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं सतयुग डिसाइड हो रहा है हमारा अकॉर्डिंगली। तो सतयुग जैसे अगर जो स्टेटस सतयुग का डिसाइड हो रहा है उस अकॉर्डिंग आत्मा का त्रेता द्वापर कलयुग सारा ही डिसाइड हो रहा है। हाँ, अब कोई कहे कि जो ज्ञान में नहीं चलते उनका क्या है, वो भी रिकॉर्डिंग है। उन लोग अपना रिकॉर्डिंग कर रहे हैं कि हम द्वापर से आएंगे, सतयुग त्रेता में आएंगे नहीं, या फिर कलयुग में आएंगे। सबकी रिकॉर्डिंग चल रही है, इसलिए चाबी भरने का टाइम है अभी। तो इस तरह से पपेट है, मतलब पपेट इन द सेंस कि जब बाद में चलेगा खिलौना चलेगा तब क्या हुआ, तब पपेट है ना। पहले तो चाबी भरने के समय तो अपनी विल होती है ना, कितना भरना है कितना। तो अभी पूरा डिसाइडिंग टाइम भी है और फिर रिकॉर्डिंग टाइम भी है। हाँ, फिर जितना अच्छे से भरेंगे उतना अच्छा चलेगा। थोड़ा सा भरेंगे, हाँ, अगर थोड़ा सा भरेंगे तो, क्योंकि चलना है संगम युग के एंड तक, ये तो निश्चित है। मेन है संगम युग के एंड तक चलना है। थोड़ा भरेंगे तो एंट्री ही उसने आएगी कि कलयुग एंड में एंट्री होगी। ज्यादा भरेंगे, थोड़ा कम, थोड़ा उससे ज्यादा तो द्वापर। तो एंड का मेन इंपॉर्टेंट है, खत्म कब होना है, तो खत्म सबका संगम युग के एंड में होना है।
तो इसलिए खिला खिलौने को चाबी नहीं दी जाए तो काम का ही नहीं रहेगा। ये सबको क्लियर हो गया ना, नयों को भी। हम्म, कि कितना मुझे रिकॉर्डिंग करनी। अगर ज्ञान मैंने बहुत सुना अच्छे से, रोज मुरली एक दिन भी मिस नहीं की, फिर मंथन किया, फिर पूरे दिन उसमें, तो मैंने बहुत रिकॉर्डिंग की, अच्छी रिकॉर्डिंग की। मतलब क्यों रिकॉर्डिंग जो ज्ञान का होगा वो सतयुग वाले स्टाइल से स्टार्ट होगा, जो अदरवाइज ऐसे सिंपल रिकॉर्डिंग है वो फिर द्वापर के बाद का स्टाइल है। तो खिलौन खिलौनों को चाबी नहीं दी जाए तो काम का ही नहीं रहेगा, खड़ा हो जाएगा। बाप समझाते, मैं देखता ही हूँ आत्मा को, आत्मा सुनती है, पक्की आदत डालनी है, इस चाबी बिगर चल न सके। इनको भी चाबी अविनाशी मिली हुई है, पांच हजार वर्ष इसकी चाबी चलती है। चैतन्य चाबी होने के कारण चक्र फिरता ही रहता है। यह है चैतन्य खिलौना। बाप भी चैतन्य खिलौना है, बाप भी चैतन्य आत्मा है, बाबा खिलौना नहीं है। जब चाबी पूरी हो जाती है तो फिर बाप नए सिर युक्ति बताते हैं कि बच्चे मुझे याद करो, तो फिर ये चाबी लग जाएगी, अर्थात आत्मा तमो प्रधान से सतो प्रधान बन जाएगी। जैसे मोटर से पेट्रोल खत्म होने पर फिर भरा जाता है ना, कितने एग्जाम्पल्स है, बैटरी है, मोटर है, पेट्रोल भरो उतना ही तो चलेगा ना, नहीं तो कैसे चलेगा। आत्मा को बैटरी बोला तो आत्मा में भी फिर जितना संस्कार बनाएंगे उतना ही चलेगा। तो इसलिए जिस कौन सी क्वालिटी बहुत ज्यादा चलेगी, कपड़ा है, थोड़े कोई भी नया कपड़ा वैसे ही अच्छा है, लेकिन कौन सी क्वालिटी और ड्यूरेबिलिटी का पैसा किसका है? हम्म, कपड़े के व्यापारी बैठे ना, पैसा किसका है, क्वालिटी किसको कहते हैं? हम्म, ड्यूरेबिलिटी की क्वालिटी है ना, बाकी चमक बहुत है, सुंदर बहुत है, उसका नहीं है पैसा, लेकिन इसकी है। तो आत्मा कितने स्टार्टिंग से चलेगी सतयुग से, उसकी पांच हजार साल चलेगी पूरा वो उसकी क्वालिटी, तो जितनी ज्यादा चलेगी उसकी क्वालिटी अच्छी। तो बाबा कह रहे हैं बैटरी खाली होती है तो लाइट खत्म हो जाती है। बैट अभी तुम्हारी आत्मा समझती है ना हमारे में पेट्रोल कैसे भरेगा, पेट्रोल है आत्मा का
अ, दीदी ये एक लिमिट तक ही हम भर सकते।
लीटर उसकी कैपेसिटी है, लेकिन आप भरेंगे दस लीटर उतनी चलेगी। आत्मा में कैपेसिटी है पूरी,
चौरासी जन्म की।
हाँ चौरासी जन्म की। अब अपने ऊपर है कितना भरना है, कितना डिसाइड करना है, वो आपके ऊपर है।
तो मतलब उस तरीके से, तो वैसे तो अगर ड्रामा को फिक्स्ड समझे अगर, तो फिर हर आत्मा की अपनी अपनी कैपेसिटी है, वो भी एक एंगल है कि उस आत्मा की अब पहले भरो तो पूरा, ट्राई तो करो। अब फिर नहीं भर रहा है मतलब उसमें दस लीटर की कैपेसिटी है, द्वापर युग से आने वाली आत्मा है, इसलिए इसको ज्ञान अच्छा ही नहीं लगता है। मुरली बस थोड़ा सा मुरली सुन लिया काफी है बस। हाँ तो <laughs> तो बाबा कहते हैं जैसे मोटर से पेट्रोल खत्म होने पर फिर भरा जाता है, अभी तुम्हारी आत्मा समझती है हमारे में पेट्रोल कैसे भरेगा। बैटरी खाली होती है फिर उनमें पावर भरी जाती है, बैटरी खाली होती है तो लाइट खत्म हो जाती है। जितना बैटरी कम होती जाती है तो लाइट डिम पावर होती है। तो आत्म ज्ञान की रोशनी उसके लिए भी एक होता है ये वाला, और एक है बाबा कहते हैं याद। जितनी याद में रहेंगे उतना वो बैटरी लो नहीं होगी। हाँ, तो लाइट खत्म हो जाती,
इसमें हमारे ग्रंथ साहब में कहते हैं कि जिस जब।
लेकिन उसका मेथड क्लियर नहीं किया उतना, मतलब उसका उतनी रेगुलरिटी, उतनी गहराई, मेथड्स क्लियर करने के लिए भी फिर उसको अलग-अलग ढंग से बताना होता है ना कोई भी चीज को। अब न्यूज़ है हमारे फिट क्यों हो जाती है, क्योंकि बहुत बार देखते हैं, बहुत जगह देखते हैं वही वही चीज, तो वो इनग्रेन्ड हो जाता है। तो जितना याद करेंगे उतना पावर बढ़ती जाएगी। इतना चौरासी जन्मों का चक्र लगाए बैटरी खाली हो गई है, सतो रजो तमो में आई है। अब फिर बाप आया है चाबी देने अथवा बैटरी को भरने। पावर नहीं है तो मनुष्य कैसे बन जाते हैं सतो रजो तमो में, सॉरी। तो अब याद से बैटरी को भरना है। इनको ह्यूमन बैटरी कहे। बाप कहते हैं मेरे साथ योग लगाओ। ये ज्ञान एक ही बाप देते हैं, सदगति दाता वह एक ही बाप है। अभी तुम्हारी बैटरी सारी भरती है, जो फिर चौरासी जन्म पूरे पाठ बजाते हो। जैसे ड्रामा में कठपुतलियां नाचती है ना, तुम आत्माएं भी ऐसे कठपुतलियां मिसल हो। ऊपर से उतरते <laughs> पांच हजार वर्ष में एकदम नीचे आ जाते हो। पूरी चाबी जितनी भरी है उतना फिर बाप आकर ऊपर चढ़ाते हैं, चाबी भरते हैं संगम युग में। वो तो एक खिलौना है, बाप अर्थ समझाते हैं चढ़ती कला और उतरती कला का पांच हजार वर्ष की बात है। तुम समझते हो श्रीमत से हमको चाबी मिल रही है। मुरली ये क्या है? देखो सुबह का एक घंटा टाइम, ये चाबी का टाइम है। वो नल का बहता वो आता है ना, सुबह सुबह पानी आता है, सुबह सुबह दूध आता है, सुबह सुबह सफाई वाला आता है। तो ये ज्ञान भी सुबह सुबह का है, <laughs> सुबह सुबह करो।
तो हम, तुम समझते हो श्रीमत से हमको चाबी मिल रही है, हम फुल सतो प्रधान बन जाएंगे, फिर सारा पार्ट रिपीट करेंगे। कितनी सहज बात है समझने और समझाने की। फिर भी बाप कहते समझेंगे भी वही
जिन्होंने पहले समझा होगा।
जिन्होंने कल्प पहले समझा होगा, क्योंकि रिपीट होने वाला ड्रामा है। तुम कितना भी माथा मारो जास्ती समझेंगे ही नहीं। संडे की मुरली में बाबा कहते बच्चे प्रूव करो सत्यता ये वो, मतलब बाबा कितना बैलेंस करके समझाते। बाप समझ तो सबको एक जैसी देते हैं, कहाँ भी बैठे बाप को याद करना है, भल सामने ब्राह्मण ही न हो तो भी तुम याद में बैठ सकते हो। मालूम है बाप की याद से विक्रम विनाश होंगे, तो उस याद में बैठ जाना है ना, कोई को बिठाने की दरकार भी नहीं है। खाते पीते स्नान करते बाप को याद करो। थोड़ा टाइम दूसरा, दूसरा का, दूसरा कोई सामने बैठ जाते, ऐसे नहीं कि वह मदद करते तुमको, नहीं। दूसरे सामने बैठने से कोई ये नहीं कि उनकी हेल्प मुझे मिलती है। हर एक को अपने को ही मदद करनी है। ईश्वर ने तो मत, मत दी है, तो ऐसे ऐसे करो तो तुम्हारी दैवी बुद्धि बन जाएगी। यह टेम्पटेशन दी जाती है ना। श्रीमत तो सबको देते रहते हैं, इतना जरूर है किसकी बुद्धि ठंडी है किसकी तेज है। पावन के साथ योग नहीं लगता, पावन के साथ योग नहीं लगता तो बैटरी चार्ज नहीं होती। बाप की श्रीमत नहीं मानते हैं, योग लगता ही नहीं है। तुम अभी फील करते हो हमारी बैटरी भरती जाती है, हम्म? रोज सुबह बैटरी भर जाती है, फील करते हैं? हाँ दीपक भाई, हाँ। इस समय तुमको श्री परमात्मा की श्रीमत मिल रही है। तमो प्रधान से सतो प्रधान तो जरूर बनना है। ये दुनिया बिल्कुल ही नहीं समझती। बाप कहते हैं मेरी इस मत से तुम देवता बन जाते हो, इससे ऊंच चीज कोई होती नहीं। वहां ये ज्ञान ही नहीं रहता। यह भी ड्रामा बना हुआ है। सतयुग में तो यह ज्ञान होगा भी नहीं। तुमको पुरुषोत्तम बनाने के लिए बाप संगम पर ही आते हैं। कब की मुरली थी? फ्राइडे की मुरली थी। बाबा कहते हैं पूज्य का आधार जो, हम्म, पूज्य मतलब जो किसको भी याद नहीं करे, तो वहां याद करने की दरकार ही नहीं। सिर्फ अभी अभी तो बाबा डिमांड करते हैं, बच्चे सारा एक एक सेकंड आधी घड़ी मुझे याद करो। सतयुग में बिल्कुल कुछ भी याद नहीं करेंगे बाबा को, पूजा पाठ याद वाद कुछ भी नहीं, मुश्किल है। सिर्फ अभी अभी आज पूरे दिन, बस आज आज पूरे दिन याद कर लो। <laughs> हम्म, कितना इजी करके बाबा बताते हैं। तो वहां इस समय तुमको परमात्मा की श्रीमत मिल रही है, वहां तो ये ज्ञान ही नहीं रहता। तुमको पुरुषोत्तम बनाने के लिए बाप संगम पर ही आते हैं, जिनका फिर यादगार भक्ति मार्ग में मनाते हैं, दशहरा भी मनाते हैं। जब बाप आता है तो दशहरा होता है ना, पांच हजार वर्ष बाद हर बात रिपीट होती है। दशहरा मनाया ना इस बार, मेघनाथ को मारा, कुंभकर्ण को सभी ने मारा ना। हम्म। तो ये पांच हजार वर्ष में एक ही बार ये रावण मरता है। तुम बच्चों को ईश्वरीय मत अर्थात श्रीमत मिलती है, जिससे तुम श्रेष्ठ मत श्रेष्ठ बनते हो। तुम्हारी आत्मा सतो प्रधान थी, वह उतरते उतरते तमो प्रधान भ्रष्ट बन जाती है। फिर बाप बैठ ज्ञान और योग सिखलाकर सतो प्रधान बनाते हैं। बतलाते तुम सीढ़ी नीचे कैसे उतरते हो। ड्रामा चलता रहता है। इस ड्रामा के आदि मध्य अंत को कोई जानते भी नहीं है। बाप ने समझाया है। अब तुमको स्मृति आई है ना, हर एक के जन्म की कहानी तो सुना नहीं सकेंगे, लिखी नहीं जाती, तो पढ़कर जो पढ़कर सुनाई जाए, ये बाप बैठ समझाते हैं। देखो मोटा मोटी बाबा ने बता दिया, भाई ये आत्मा कि कौन सी आत्मा चौरासी जन्म लेगी, कौन सी कम लेगी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब एक एक का बैठ तो बाबा जीवन का अपना अपना समझ लो। तो ये अभी तुम सो ब्राह्मण बने हो, फिर सो देवता बनना है। बाप ने समझाया है, ब्राह्मण देवता क्षत्रिय तीनों धर्म मैं स्थापन करता हूँ। तो अभी तुम्हारी बुद्धि में है कि हम बाप द्वारा ब्राह्मण वंशी बनते हैं, फिर सूर्यवंशी चंद्रवंशी बनेंगे। पहले ब्राह्मण वंशी, फिर सूर्यवंशी और चंद्रवंशी। अच्छा, जो चंद्रवंशी कौन बनेंगे? चंद्रवंशी कौन बनेंगे?
जो त्रेता में होंगे।
चला मन के वश है, युद्ध चला। राजा आत्मा आ, आत्मा अपना चला ही नहीं पा रही है, क्या करे?
जी बाप तो बन गए लेकिन युद्ध में फेल हो गए। बाप के तो
हाँ वही तो फिर युद्ध किसमें कि, यही वाला युद्ध है ना, मन बुद्धि संस्कार।
इनके वश में हो गए। तो ये युद्ध चला तो फेल हो गए। तो उसमें भी किसमें नापास हुए? उसका सबका आधार क्या है? योग। ज्ञान तो समझ में आता है, योग से ये वश में होती है। ज्ञान तो बहुत सहज समझाया जाता है, कैसे तुम चौरासी का चक्र लगाते हो। मनुष्य तो चौरासी लाख कह देते हैं, तो कितना दूर चले गए। अभी तुमको मत मिलती है, ईश्वरीय मत। ईश्वर तो आते ही है एक बार, तो उनकी मत भी एक ही बार मिलेगी। एक देवी देवता धर्म था, जरूर उन्हों को ईश्वरीय मत मिली थी। उसके आगे तो हुआ संगम युग, बाप आकर दुनिया को बदलाते हैं। तुम अब बदल रहे हो। इस समय तुमको बाप बदलाते हैं, बदलते हैं। तुम कहेंगे कल्प कल्प हम बदलते आए हैं, फर्स्ट टाइम नहीं बदल रहे, कल्प कल्प, और हम बदलते ही रहेंगे। ये चैतन्य बैटरी है ना, वह है जड़। बच्चों को मालूम हुआ है पांच हजार वर्ष बाद बाप आए हैं। श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ मत भी देते हैं, ऊंच ते ऊंच भगवान की ऊंच मत मिलती है, जिससे तुम ऊंच पद पाते हो। तुम्हारे पास जब कोई आते हैं तो बोलो तुम ईश्वर की संतान हो ना, ईश्वर शिव बाबा है, शिव जयंती भी मनाते, कहते हैं ना God's, God is my father, God father बोलते हैं। तो फिर ईश्वर है शिव बाबा, वह भी, वह है भी सदगति दाता, उनको अपना शरीर तो है नहीं, तो किसके द्वारा मत देते हैं? अभोक्ता है, मतलब शरीर नहीं है, निराकार है, तो परमात्मा मत कैसे देंगे? श्री मत, श्रेष्ठ मत, अर्थात परमात्मा की मत। तो गायन भी है कि रथ पर आते हैं, फिर कोई ने क्या, कोई ने क्या बैठ बनाया। त्रिमूर्ति भी सूक्ष्म वतन में बैठ दिखाया। बाप समझाते हैं यह सब है साक्षात्कार की बातें। यहाँ बच्चों को बाकी रचना तो सारी यहाँ है ना, सारा खेल तो इस दुनिया का है, तो रचता बाप को भी यहाँ आना पड़े। पतित दुनिया में ही आकर पावन बनाना है। यहाँ बच्चों को डायरेक्ट बना रहे हैं, समझते भी है, फिर भी ज्ञान बुद्धि में बैठता ही नहीं है। क्यों नहीं बैठता? बाबा कहते हैं कैसे पता चलेगा ज्ञान बुद्धि में बैठा?
रोज मुरली सुनने आएँगे।
किसको कहेंगे? बाबा कहते हैं कि किसको समझा ही नहीं सकते। ठीक है दीपक भाई, अगर नहीं समझा सकते तो गया। <laughs> ज्ञान बुद्धि में बैठा ही नहीं। क्यों बाबा कहते समझाओ? क्योंकि जो चीज मुझे बहुत अच्छी लगेगी, हाँ, जैसे कोई व्हाट्सएप मैसेज बहुत अच्छा लगेगा, आपका दिल करेगा ना कि फॉरवर्ड करूं, समझाऊं, वो भी पढ़े। तो श्रीमत को उठा समझते भी है, फिर ज्ञान बुद्धि कोई को समझा ही नहीं सकते, श्रीमत को उठाते नहीं तो श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ बन नहीं सकते। जो समझते ही नहीं वो क्या पद पाएंगे? जितना सर्विस करेंगे उतना उच्च पद पाएंगे। बाप ने कहा है बच्चे हड्डी हड्डी सर्विस में देनी है, बाबा की सेवा में हड्डी हड्डी देनी, ऑलराउंड सर्विस करनी है, हर तरह की सर्विस करते आए। बाप की सर्विस देने में हम हड्डी देने में भी तैयार है, रेडी है, कुछ भी सेवा मिले रेडी है। देखो हमारी माताएं जो पहले बाबा के शुरू में कमला नगर की यार, तो वो सेंटर से कपड़े, वो जैसे बाबा के कमरे के कपड़े वो ले जाती थी और धोना, उस समय तो वॉशिंग मशीन भी नहीं था, वही धुलाई करो, यज्ञ सेवा हो, हड्डी सेवा। तो हड्डी सेवा उसका बहुत गायन है यहाँ, मतलब वो होता ही है हम लोग को। चंद्रमणि दादी भी हमारी ट्रेनिंग तो वही है, तो सबसे ज्यादा मार्क्स तो चारों सब्जेक्ट्स सेवा में एट सब्जेक्ट्स होते हैं ना, तो सबसे ज्यादा मार्क्स बर्तन मांजने में देते थे। <laughs> तो बहनों को कि वो मतलब वो जो सेवा करेगी झाड़ू बर्तन, उसमें सबसे ज्यादा मार्क्स मिलते थे उसमें। तो बाबा कहते कि
सिस्टर इसीलिए हमारे अ, हमारे जैसे गुरुद्वारों में ना हम लोग पहले सबके जूते।
हम्म बहनें कहती भी थी कि भाई अ, मतलब ना हाथ इतनी आदत नहीं है, थोड़ा साबुन से हाथ ऐसे होता है। दादी कहती कोई बात नहीं, चार दिन के बाद ठीक हो जाएगा। <laughs> फिर झाड़ू निकालते इतनी मतलब आदत नहीं है, बोला ठीक है चार पांच दिन के बाद फिर ठीक हो जाएगा, कोई बात नहीं, करना है। तो ये हड्डी सेवा, और जब तक हड्डी सेवा नहीं करो ना, अपनापन नहीं लगता है। खाली जैसे वो नहीं था अमीर चंद भाई की स्टोरी बताई थी, तो वो कहता है कि तुम आ, कौन थी, मनोहर दादी थी, बोला ना तुम बाप को कैसे याद करते हो, तो बोला कि बाबा मेरा बाप है, टीचर है, गुरु है, सदगुरु है। बोला नहीं, तुम सिर्फ सदगुरु के रूप में याद करते हो, मतलब सॉरी टीचर के रूप में। बोला अच्छा।
तो बाप के रूप में कैसे? बोला अगर बाप के रूप में याद करते तो शाम आते क्लास के ऑफ शाम को और बाबा के घर में हड्डी सेवा करते। अपना घर है ना, बाप का घर है ना। अच्छा, और फिर गुरु बोला फिर वरदान। तो फिर उसी दिन से ऑफिस के बाद शाम को आते थे बहन जी के पास, मनोहर दादी के पास आ गए। बोले दादी मैं आ गया। अच्छा क्या करना है? सेवा दो। अच्छा सेवा करोगे? जाओ बाहर बगीचा है वहां पानी दो, सारे पौधों में वो सूखे वाले निकालो, वो करो। रोज करते थे हड्डी सेवा। अपनापन नहीं होता है, नहीं तो बाबा का घर यज्ञ सेवा, हड्डी सेवा। तो बाबा कहते हैं मतलब ऐसा नहीं कि मतलब जहां जरूरत है ऑलराउंड सेवा के लिए रेडी हो। ये सब है साक्षात। तो बाबा कह रहे हड्डी हड्डी सर्विस में देनी है। बहुत बच्चियां तड़पती रहती है सर्विस के लिए, बाबा हमको छुड़ाओ तो हम सर्विस में लग जाए, जिससे बहुतों का कल्याण हो। सारी दुनिया तो जिस्मानी सेवा करती है, उसे तो सीढ़ी नीचे उतरती ही आती है। अभी इस रूहानी सेवा से चढ़ती कला होती है। हर एक समझ सकते कि ये फलाने हमसे जास्ती सर्विस करते हैं। दादी को पूछा, जानकी दादी को, कि आ, मतलब सेवा करते थे ना, तो तो बोला तुम सेवा करते हो बोलने की, मैं सेवा करती हूँ इंस्पायर करने की, इंस्पायर करने की सेवा, हाईएस्ट सेवा। तो जिससे बहुतों का कल्याण हो। सारी दुनिया तो जिस्मानी सेवा करती है, अभी इस रूहानी सेवा से चढ़ती कला होती है। मोहिनी बहन बातचीत हो रही थी, हर एक समझ सकते हैं ये फलाने हमसे जास्ती सर्विस करते हैं। सर्विसेबल अच्छी बच्चियां है तो सेंटर भी संभाल सकती है, अच्छी बच्चियां हो। क्लास में नंबरवार बैठते हैं ना, यहाँ तो नंबरवार यहाँ नहीं बिठाते हैं, फंक हो जाएंगे, नाराज हो जाएंगे। समझ तो सकते हैं ना, सर्विस ही नहीं करते तो जरूर फिर पद भी कम हो जाएगा। सेवा का सब्जेक्ट ही नहीं हो, खाली ज्ञान योग धारणा हो, बुद्धि से काम लेना पड़ता है। पद भी नंबरवार तो बहुत है ना, परंतु वह है सुखधाम, यह है दुखधाम। वहां बीमारी आदि कोई होती नहीं, बुद्धि से काम लेना पड़ता है। समझना चाहिए। <laughs> आज बाबा सेवा सेवा हड्डी सेवा कैसे करे भाई, सब कैसे कर सकते, बहनों का तो चलो ठीक है, हड्डी सेवा।
हाँ, मतलब जो भी जब भी सेवा के लिए जरूरत हो रेडी। क्यों दीपक भाई, संडे के दिन एवर रेडी, बहुत अच्छा। <laughs> क्योंकि हर कोई सेवा करेगा तो इंस्पायर करता है, यही है ना इंस्पिरेशन देना। तो बाबा कहते हैं सर्विस से ही पद मिलता है। समझना चाहिए हम तो बहुत कम पद पालेंगे। क्यों? क्योंकि सर्विस ही नहीं करते। सर्विस से ही पद मिल सकता है। अपनी जांच करनी चाहिए। हर एक अपनी अवस्था को जानते हैं। मम्मा बाबा भी सर्विस करते आए हैं, अच्छे अच्छे बच्चे भी हैं, भल नौकरी में भी है, क्या करे फिर, तब सेवा कैसे करे? उनको कहा जाता है हाफ पे पर भी छुट्टी लेकर जाए सर्विस करो तो भी हर्जा नहीं है। हाफ पे मतलब आधे दिन की नौकरी हो और बाकी दिन सेवा हो, ये भी तो कमाई है। सेवा इज कमाई और ज्यादा मार्क्स है। मुरलिया बाबा की चली है हड्डी सेवा के ऊपर। जो बाबा की दिल पर, सो देखो, जो बाबा की दिल पर सो ताउसी तख्त पर बैठते हैं। दिल पर चढ़ना है ना, दिमाग पर नहीं, बाबा के दिल पर कौन चढ़ेगा। हम्म तो नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार ऐसी विजयमाला में आते हैं, अर्पण भी होते हैं। एक बार हमने पूर्वजों की गाथा में सुनाया था ना, मनोहर दादी का, नहीं याद है? रिफर करना। मतलब एक कुछ कैटेगरी बहने की थी कि वो खाली नाम मान शान, जब मम्मा बाबा आते ना तब दिखाने के लिए कर लेती थी। और फिर एक होते थे वो पहले से, फिर वो उस समय अपना और मम्मा के आगे बोलेगी मैंने तो ये किया, ये हो गया, ये कर लिया। तो वो सुनना पूर्वजों की गाथा। तो बाबा कहते हैं जो दिल पर, तो मम्मा ने यही कहा, जो दिल से बाबा को सब समझ में आता है, जो जो बाबा की दिल पर सो ताउसी तक पर बैठते हैं, नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार ऐसी विजयमाला में आ जाते हैं, अर्पण भी होते हैं, सर्विस भी करते हैं। कोई तो भल अर्पण होते हैं <laughs> और क्या कारण सर्विस नहीं करते, अर्पण तो हो गए, सर्विस नहीं की, मतलब बाबा के और सर्विस नहीं की तो पद कम हो जाएगा ना।
सेवा भी आ, आ भी गए तो सेवा तो ले रहे हैं ना बाबा की, पर कर नहीं रहे हैं। ये राजधानी स्थापन होती है श्रीमत से। ऐसे कभी सुना कि पढ़ाई से राजधानी मिले, राजा ही मिले? पढ़ाई से डिग्री मिलती है, स्टेटस मिल सकता है, सीईओ बन सकते हैं, लेकिन पढ़ाई से किंग बन जाए, ऐसी कोई पढ़ाई है? अथवा पढ़ाई से राजा ही स्थापन होती है, ये कभी सुना, कभी देखा? पूछ रहे भाई, सभी पढ़े हुए हैं ना, कभी देखा कभी सुना? किसको पता ही नहीं। हाँ, दान पुण्य करने से राजा के घर में जन्म ले सकते हैं, बाकी पढ़ाई से राजा ही पद पाए ऐसा तो कभी सुना नहीं होगा ना। अच्छे कुल में जन्म लेते हैं भाई, बहुत दान पुण्य किया, किसको पता भी नहीं है। बाप समझाते तुमने ही पूरे चौरासी जन्म लिए, तुमको अब ऊपर जाना है। है बहुत इजी, तुम कल्प कल्प समझते हो नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार। बाप याद प्यार भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार देते हैं। बहुत याद प्यार उनको देंगे। <laughs>
तो हड्डी सेवा करेंगे।
हाँ, कितना बाबा महत्व रखते हैं। और सारा रिकॉर्डिंग कहाँ हो रही है? बाबा जब कहते हैं मैं तुम्हारा क्या बोलते हैं वो टीवी ऑन करता हूँ, टीवी ऑन करके देख लेता हूँ, तो कौन सी रिकॉर्डिंग होती है? भाषण करने वाला। <laughs> वो तो फिर भी एक ही घंटा होगा रिकॉर्डिंग होगी तो। तो बाबा कहते हैं हाँ, तो हाँ, तो ये देखना है कि बहुत हाँ अच्छा पद उनको मिलेगा जो सर्विस करते हैं। तुमको अब ऊपर जाना है, है बहुत इजी। ऐसे कभी सुना नहीं होगा ना। तुम समझते हो कल्प कल्प समझते हो नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार। बहुत याद प्यार उनको देंगे जो सर्विस में है। तो अपनी जांच करनी है। क्या जांच करो? मैं दिल पर चढ़ा हुआ हूं, माला का दाना बन सकता हूं? देखो, बोलो रिंकू बहन, दिल पर चढ़ा हुआ हूं, जांच करो, माला का दाना बन सकता हूं? अनपढ़े जरूर पढ़े हुए के आगे भरी ढोएंगे। <laughs> देखो, अनपढ़े जरूर पढ़े हुए के आगे, पढ़ना पढ़ना, मुरली स्टडी करना और ये मतलब प्रैक्टिकल पढ़ना मीन्स सेवा करना पढ़ाई में आएगा।
नहीं, पढ़ना, बाबा कहते हैं ना पढ़ाई से राजा ही पद है, कहते पढ़ना।
पढ़ने से पढ़ाना भी है।
तो वो, वो एक पढ़ना, एक पढ़ना, वो एक पढ़ना पढ़ाना एक अलग बात है, लेकिन स्टडी मीन्स what? हम हम कहते हैं हम स्कूल में स्टडी किया, एजुकेशन, तो इसका मतलब क्या है? तो सारे सब सब्जेक्ट्स है ना, स्पोर्ट्स के भी मार्क्स है, कंडक्ट के भी मार्क्स है, सारे मार्क्स है।
ऑलराउंडर होना, Allrounder study.
हाँ, तो बाबा कहते हैं बाप याद प्यार भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार देते हैं। तो अपने दिल में जांच करनी है, मैं दिल पर चढ़ा हुआ हूँ, माला का दना, दाना बन सकता हूँ, अनपढ़े जरूर पढ़े हुए के आगे भरी ढोएंगे। अभी कर ले, नहीं तो बाद में वहां भरी ढोएंगे। बाप तो समझाते बच्चे पुरुषार्थ करे, परंतु ड्रामा में पाठ नहीं है तो फिर कितना भी माथा मारो चढ़ते ही नहीं है। ये भी बाबा को क्लियर है, नहीं है ड्रामा में पाठ, कोई ना कोई ग्रहचारी लग जाती है, देह अभिमान से फिर और विकार आते हैं। मुख्य कड़ी बीमारी देह अभिमान की है। सतयुग में देह अभिमान होगा तो महाराजा फिर बर्तन मांजेंगे।
नहीं।
सतयुग में देह अभिमान होगा नहीं हो के। और एक्चुअली सेवा, ये सब सेवा का क्या फल है, मतलब पीछे राज क्या है कि वैल्यू ऑफ द वर्क स्कूलों में गुरुकुल में क्यों किया जाता है कि चाहे वो राजा का बच्चा हो चाहे वो, तो उसको वैल्यू कि आज एक झाड़ू की भी कितनी वैल्यू है, उसको उस आत्मा के कर्म की वैल्यू, तो वो, वो संस्कार महाराजा में होगा ही। हम्म, हाँ राइट, यहाँ बहुत अच्छी बात है। हर धर्म में सेवा का चैप्टर है। अनपढ़े जरूर पढ़े हुए के आगे भरी ढोएंगे। बाप तो समझाते, देह अभिमान से फिर और विकार आते हैं। सतयुग में देह अभिमान का नाम ही नहीं होगा, वहां तो है ही तुम्हारी प्रारब्ध। ये बाप ही समझाते, और कोई ऐसी श्रीमत देते ही नहीं। अपने को आत्मा समझ मामे कम याद करो। देखो दादी और दीदी कॉम्बिनेशन था ना, प्रकाशमणि दादी दीदी, तो दादी दीदी कहती कि दादी आप भाषण करो, बाहर जाओ, ये सब सेवा आप करो, मैं भाषणा दूंगी। दीदी का एक बार भी दीदी मुरली नहीं सुनाए आज तक। दीदी chief of Delhi, Delhi zone की चीफ, एक बार भी मुरली नहीं सुनाई, एक बार भी क्लास नहीं कराई, पर नंबर वन स्टूडेंट है। जो भी क्लास कराता था पहले आके बैठ जाती थी। ऑलराउंडर दादी क्लास नहीं कराती थी। दीदी तो कभी मधुबन में कभी नहीं।
नम, नंबर किससे मिल रहे हैं? हाँ, वो कहते भासना दूंगी, मैं भासना दूंगी। तो बाबा कहते हैं तो देह अभिमान से फिर और विकार आते हैं। मुख्य कड़ी बीमारी है देह अभिमान की। हाँ, गुलाब भाई कहाँ है आज? दीदी की पालना बहुत ली है ना, सुषमा बहन, गुलाब भाई कोई नहीं है। तो बाबा कहते हैं मुख्य कड़ी बीमारी देह अभिमान की है। यह बाप ही यहाँ, यह यहाँ ही बाप समझाते हैं, और कोई ऐसी श्रीमत देते ही नहीं। अपने को आत्मा समझ मामे कम याद करो, ये मुख्य बात है। लिखना चाहिए ना। निराकार भगवान कहते मुझे एक को याद करो, अपने को आत्मा समझो, अपनी देह को भी याद नहीं करो। जैसे भक्ति में भी शिव, एक शिव की पूजा करते हैं। अब ज्ञान भी सिर्फ मैं ही देता हूँ, बाकी सब है भक्ति। अव्यभिचारी ज्ञान एक ही शिव बाबा से तुमको मिलता है। ये ज्ञान सागर से रतन मिल निकलते हैं ना, उस सागर की बात ही नहीं है। ये ज्ञान का सागर तुम बच्चों को ज्ञान रतन देते हैं, जिससे तुम देवता बनते हो। शास्त्रों में तो क्या क्या लिख दिया है, सागर से देवता निकला फिर रतन दिया। ये ज्ञान सागर तुम बच्चों को रतन देते हैं। जो वो स्टोरी है ना कि वो मंथन किया तो उससे रतन निकले। अब वो कौन सा मंथन और वासुकी नाग और जो भी किया, तो बाबा कहते ये है वो। ये पारसनाथ, तो आगे पत्थर चुगते थे तो पत्थर बुद्धि बन पड़े। अब रतन चुगने से तुम पारस बुद्धि बन जाते हो, पारसनाथ बनते हो ना। ये पारसनाथ लक्ष्मी नारायण विश्व के मालिक थे। भक्ति मार्ग में तो अनेक नाम अनेक चित्र बना दिए हैं। वास्तव में लक्ष्मी नारायण व पारसनाथ एक ही है। नेपाल में पशुपतिनाथ का मेला लगता है, वह भी पारसनाथ ही है। पारसनाथ बोलते हैं ना उसको। नेपाल में जो शिव का टेम्पल है वह भी पारसनाथ ही है। अच्छा, मीठे मीठे खिलते बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का।
सिकी लदे मात
बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
तो
हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार नमस्ते। Thank you Baba, thank you.
Good morning, thank you Baba.
अच्छा, पहला पॉइंट है, बाप ने जो ज्ञान रतन दिए हैं वही चुगने हैं।
बाप ने जो ज्ञान रतन दिए हैं वही चुगने हैं, पत्थर नहीं। देह अभिमान की कड़ी बीमारी से स्वयं को बचाना है। देह अभिमान की कड़ी बीमारी से स्वयं को बचाना है। दूसरा है, अपनी बैटरी को फुल चार्ज करने के लिए पावर हाउस बाप से योग लगाना है। अपनी बैटरी को फुल चार्ज करने के लिए पावर हाउस बाप से योग लगाना है। आत्म अभिमानी रहने का पुरुषार्थ करना है। निर्भय रहना है। आत्म अभिमानी रहने का पुरुषार्थ करना है, निर्भय रहना है। वरदान है सर्व संबंध और सर्व गुणों की अनुभूति में संपन्न बनने वाले संपूर्ण मूर्त भव। सर्व संबंध और सर्व गुणों की अनुभूति में संपन्न बनने वाले संपूर्ण मूर्त भव। संगम युग पर विशेष सर्व प्राप्तियों में स्वयं को संपन्न बनाना है। इसलिए सर्व खजाने, सर्व संबंध, सर्व गुण और कर्तव्य को सामने रख चेक करो कि सर्व बातों में अनुभवी बने हो, बने हैं। देखो सर्व की बात आती है, सर्व खजाने, सर्व संबंध, सर्व गुण और कर्तव्य। तो सर्व बातों में अनुभवी बने हो। यदि किसी भी बात के अनुभव की कमी है तो उसमें स्वयं को संपन्न बनाओ। एक भी संबंध व गुण की कमी है तो संपूर्ण स्टेज व संपूर्ण मूर्त नहीं कहला सकते। इसलिए बाप के गुणों व अपने आदि स्वरूप के गुणों का अनुभव करो, तब संपूर्ण मूर्त बनेंगे। संपूर्ण मूर्त के लिए तो एक तो एक भी गुण की कमी नहीं हो और बाप के गुण व आदि स्वरूप के गुणों का अनुभव करो, सत्युग के आदि स्वरूप के गुण। तो किन बातों में बनना है? तो मैं संपन्न बनने वाली संपूर्ण मूर्त हूँ। तो उसमें क्या याद रखेंगे? सर्व संबंध, सर्व सम, सर्व गुण, सर्व खजाने, हम्म, और सर्व कर्तव्य। ये चारों को याद रखो कि चारों का अनुभव है मुझे। उस दिन भी बाबा ने कहा ना, सर्व शब्द को अंडरलाइन करो, माशुक की मुरली में था, जिसको भी वो लाइन याद आई होगी कि सर्व शब्द को अंडरलाइन करो। तो यहाँ भी सर्व संबंध, स्लोगन है, जोश में आना भी <laughs> मन का रोना है। अब रोने का फाइल खत्म करो। जोश में आना भी मन का रोना है, अब रोने की फाइल खत्म करो। जोश ये भी एक तरह से स्थिति खराब होने वाली स्टेज है ना। रुहाब आना ठीक, रुहाब रोब आना, जोश आना, जिसमें क्रोध मिक्स हो वो एनर्जी कभी कभी समझाते समझाते भी जोश आ जाता है। रुहाब होना चाहिए, जोश नहीं कि मतलब जैसे कभी कभी प्रदर्शनी में होता है ना, हम परमात्मा के चित्र में समझाते हैं तो फिर उनको वो नहीं मानता है तो बड़ा जोश आ जाता है उसको। ये भी देखना है कि वो जोश है क्रोध से तो नहीं समझा रहे। तो अच्छा, इलेवेंथ पॉइंट है, नॉलेज का भल मनन चलता है, लेकिन अपने में एक एक पॉइंट द्वारा जो शक्ति भरनी है वह कम भरते हो, इसलिए मेहनत ज्यादा और रिजल्ट कम हो जाती है। मन में।